इंसान की जरूरते वक्त के हिसाब से बदल रही है रोटी कपड़ा मकान के साथ साथ फोन और डेटा अब हर व्यक्ति की अवशक्ता बन गया है अगर आप इंटरनेट और ब्रोडबेंट सर्विस का बिजनस करने की सोच रहे हैं तो ये आज की समय में एक बेहत अच्छा बि बिजनस वाले लोग घर से work from home कर रहे हैं इसके लावा भी हर जगा नेट के आविशक्ता पढ़ती जा रही है हम सबकी दुनिया मुबाइल और नेट पर आकर सिमट गई है आज के समय में बिना नेट सब शून नहीं रहता है ऐसे में सबसे अधिक जो डिमांड है वो है ने मतलब हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्शन होता है जिसमें वाइड बैंड की फ्रीक्वेंस को इस्तिमाल में लाया जाता है जिससे आसानी से information transmit हो जाती है इंटरनेट एंट ब्रोडबं सर्विस का बिजनस एक ऐसा बिजनस है जिसमें आप कई तरह की सुविधाइद दे सकत उसके service plan के बारे में पता करें, लोगों से feedback लें, उस company के बारे में rating लें, जिससे आपको अंदाजा लगे कि लोगों को क्या चाहिए और क्या नहीं, अब अपने business को एक बार फिर से review करें, जिससे जो भी changes करने हों तो आप कर सकें, लोगों के review और rating से सीखते हुए उन तक न को एक अच्छे professional के साथ मिलकर planning बनाएं और लोगों की demand के अनुसार अपना package तयार करें, documents बनवाने के लिए आपको एक अच्छे वकील के आवशकता होगी, वकील के साथ मिलकर आप अपने documents ready करें, इसके बाद आपको Telecom Regulatory Authority of India से license के लिए संपर्क करना होगा, इसके आपको representative से बात करने company के CEO से meeting fix करनी होगी, meeting fix होने के बाद आपको internet distributor को सब भी documents दिखाने होगे और अपने business के बारे में बताना होगा, यदि सब कुछ ठीक रहा तो अपना contract sign हो जाएगा, नहीं तो आपको किसी और cable broadband station से संपर्क साथना पड़ सकता है, जब तक आपके business की लिखा पड़ी पूरी नहीं हो जाती, तब तक आपको इसी तरह से इधर-उदर पता लगाते रहना है, internet and broadband service शुरू करने के लिए निवेश कितना होगा, यदि आप internet and broadband service शुरू करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपके पास 10-12 लाग तक का budget होना चाहिए, हो सकता है, इस के साथ परिवर्तन करते रहना पड़ेगा, अपनी service को सबसे बहतर बनाते रहने के आवशकता होगी, उमीद करते हैं, हम आपके लिए इस वीडियो में कहीं हद तक जानकारी चुटाने में सफल हुए हो, फिर भी यदि इस business से जुड़े कोई और सवाल है, तो आप अपने